श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। गुरुजी पंडित प्रदीप मिश्रा जी द्वारा बताए गए सभी उपाय हम इस चैनल पर करके बताते हैं ताकि आपको सभी उपाय आसानी से समझ में आ सकें। दोस्तों, आज है मंगलवार और महा महीने का मंगलवार है, तो आज के दिन अगर आप ये उपाय कर लेते हैं तो हनुमान जी आपकी सारी मनोकामना, सारे कष्ट दूर कर देंगे। तो इसके लिए चलिए बढ़ते हैं हम अपने फर्स्ट, जो हमारा पहला और विशेष उपाय है वो है गोल बत्ती को लेकर सरसों के तेल में। देखिए, महादेव को घी का दीपक लगता है और हनुमान जी को तेल का दीपक ज़्यादा शुभ माना जाता है। शनि देव हो या बजरंगबली, इनको सरसों का ही दीपक चलता है, सरसों के तेल का। तो आपको लेने हैं दो दीपक और आपको जाना है बजरंगबली के मंदिर में। क्या करना है, ध्यान रखिएगा, गोल बत्ती का दीपक हो, सरसों के तेल का हो। अगर आप माटी का दिया है तो ठीक है, नहीं तो आप आटे का भी दिया बना सकते हैं। और ध्यान रहे, जब भी आप बजरंग बली को दीपक लगाने जाते हैं गोल बाती का, तो उसमें थोड़ी सी जो काले तिल होते हैं वो ज़रूर डालें, अवश्य डालें काले तिल, क्योंकि बजरंगबली हो या शनि देव हो, उनको काले तिल बहुत प्रिय हैं। और माह के महीने में अगर काले तिल का आप उपयोग करते हैं, प्रयोग करते हैं, तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी होता है। अगर आपके यहाँ बहुत ज़्यादा कष्ट है, रोग है, बीमारी है, तो इसके लिए ये उपाय करना है। गोलबाती का दीपक लेकर आपको जाना है बजरंगबली के मंदिर और यहाँ पर इनको गोलबाती का दीपक लगाना है। और आप अपनी बीमारी, जो भी बीमारी हो, जो भी रोग हो, कष्ट हो, उसको दूर करने के लिए बजरंगबली से प्रार्थना कीजिए। दूसरा दीपक आपको लगाना है अपने दरवाजे से गेट के बाहर, जो मुख्य द्वार है उसके बाहर लगाना है और इसमें कुछ भी आपको नहीं डालना है। तो चलिए, ये हमारा था पहला उपाय। अब बढ़ लेते हैं हम अपने दूसरे और विशेष उपाय की तरफ। इस उपाय के लिए आपको लेना है पीपल के पत्ते। पीपल के पत्ते आप पाँच ले लीजिएगा, सात ले लीजिएगा, ग्यारह, जितने भी हों उतने ले लीजिएगा। उसके बाद आपको लेना है लाल चंदन। ध्यान रहे, लाल चंदन लेना है। अब देखिए, लाल चंदन का क्या करना है आपको, ये जो लाल चंदन होता है ना, ये बजरंगबली को बहुत ज़्यादा प्रिय होता है। और इस लाल चंदन का आपको हल्का सा पेस्ट बना लेना है, गीला गीला थोड़ा सा कर लेना है, गंगा जल डाल के या फिर जल डालकर। फिर उसके बाद जो आपने पत्ते लिए हैं पीपल के पत्ते, उन पत्तों पर राम लिखिएगा, क्योंकि बजरंगबली को श्री राम जी इतने प्यारे हैं कि वो खुद को भी न्यौछावर कर देते हैं श्री राम जी के नाम के आगे। तो उस पर ना, राम नाम लिखिएगा पांचों पत्तों पर। और उसके बाद आपको जाना है सीधा बजरंगबली के मंदिर। और ये जो है, ये है इच्छा पूर्ति के लिए उपाय।
अगर आपकी इच्छा है, कोई भी अभिलाषा है जो पूरी नहीं हो रही है, तो बजरंगबली आपकी ये मनोकामना शीघ्र अतिशीघ्र पूर्ण करेंगे। बजरंगबली के मंदिर जाना है और ये जो पांच पत्ते आपने लिए हैं वो पांचों पत्ते एक लाइन से रख देने हैं मंदिर में, ठीक है। बजरंगबली के मंदिर में रख देने हैं। डंडी का भाग आपकी तरफ हो और पत्ती की जो नुकीली पत्ती का जो भाग है वो बजरंगबली की तरफ हो। इस तरीके से आपको पांचों पत्ते रख देने हैं लाइन बाई लाइन और अपनी मनोकामना जो भी है वो आप बोल दीजिएगा। बजरंगबली आपकी मनोकामना शीघ्र अतिशीघ्र पूर्ण करेंगे। ध्यान रहे, ये जो उपाय हमने बताए हैं दोनों उपाय, ये उपाय आपको आज करने हैं प्रदोष काल में, ठीक है, अभी नहीं करने हैं, प्रदोष काल में ये उपाय करने हैं। और अगर आप ये उपाय कर लेते हैं तो बजरंगबली आपकी सारी मनोकामना पूर्ण करेंगे, कष्ट दूर करेंगे। ध्यान रहे, देखिए बजरंगबली को ना लंबी बत्ती ही लगती है, लेकिन लेकिन यहाँ पर क्या देखिए, ये जो गोल बत्ती है ना, इसका प्रयोग क्यों करना पड़ेगा, क्योंकि आप रोग से मुक्ति पाना चाहते हैं, आप अपने कष्टों को वहीं विराम लगाना चाहते हैं, इसलिए गोल बत्ती स्थिरता रखती है और जो लंबी बत्ती होती है वो बढ़ोतरी के लिए होती है, तभी तो माँ लक्ष्मी के लिए लंबी बत्ती का हमेशा प्रयोग किया जाता है। ये बात, इस बात का अवश्य ध्यान रखें, इसमें बिल्कुल भी त्रुटि ना करें। गोल बत्ती सरसों के तेल की लगानी है बजरंगबली जी के मंदिर में, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर करें, कमेंट में जय बजरंगबली अवश्य लिखें।